mahabharat की कथा, धारावाहिक दो, राजकुमारी विशेषांक, कथा पाँच, Ganga का विचित्र आचरण। संदर्भ, वैशंपायन जी जनमेजय को कथा क्रम में बताते हैं कि इक्ष्वाकु वंश में महाभिष नामक राजा थे। उन्होंने अश्वमेध और राजसूय यज्ञ करके स्वर्ग प्राप्त किया। एक दिन सभी देवता आदि ब्रह्मा जी की सेवा में उपस्थित हुए। वायु ने श्री गंगा जी के वस्त्र को उनके शरीर से खिसका दिया। तब सभी ने आँखें नीची कर ली, किंतु महाभिष उन्हें देखते रहे। तब ब्रह्मा जी ने उनसे कहा कि तुम मृत्युलोक जाओ, जिस गंगा को तुम देखते रहे हो वह तुम्हारा अप्रिय करेगी। इस प्रकार उनका जन्म प्रतीप के पुत्र shantanu के रूप में हुआ। Ganga का विचित्र आचरण। बात उस समय की है जब shantanu हस्तिनापुर के राजा थे। उनके राज्य में प्रजा सुखी थी। एक दिन राजा शिकार खेलने निकले। शिकार की खोज में जंगल में दूर तक निकल गए। कहीं जंगल के मध्य बहती गंगा नदी को उन्होंने देखा तो रुक गए। नदी से जल पिया और वहीं एक पेड़ के नीचे आराम करने लगे। तभी उन्होंने नदी के तट पर एक परम सुंदरी स्त्री देखी। उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ। थकान भूलकर तुरंत उसके पास गए और पूछा, तुम कौन हो सुंदरी? यहां इस वीराने में क्या कर रही हो? उस स्त्री ने उत्तर दिया, मैं गंगा हूं। राजा को उससे अनुराग हो गया। उन्होंने पहले अपना परिचय दिया और कहा, तुम बहुत सुंदर हो, क्या तुम मुझसे विवाह करोगी? गंगा ने कहा, राजन, यह मेरे लिए सौभाग्य की बात होगी, लेकिन मेरी एक शर्त है। shantanu उसकी सुंदरता पर मर मिटे थे। उन्होंने कहा, मुझे तुम्हारी हर शर्त मंजूर है। गंगा ने पुनः आग्रह किया, ऐसे नहीं राजन, पहले मेरी शर्त सुन ले। shantanu ने अधीर होते हुए कहा, देखो गंगे, यह एक राजा का वचन है। फिर भी महाराज, आप इसे सुनने के बाद ही हां कहें। गंगा ने फिर से वही बात बड़ी निश्चिंतता से कही। shantanu ने गंगा की बात मानकर कहा, ठीक है प्रिय, यदि इसी में तुम्हारी खुशी है तो कहो तुम्हारी शर्त क्या है। तो सुनिए राजन, मैं चाहे जो करूं वह अच्छा हो या बुरा, आप मुझे कुछ मत कहिएगा, मुझे रोकिएगा नहीं। जिस दिन आप मुझे रोकेंगे या फिर किसी बात पर क्रोध करेंगे, उसी दिन मैं आपको छोड़कर हमेशा के लिए चली जाऊंगी। गंगा ने अपनी शर्त रखी। shantanu को उस समय गंगा की हां से मतलब था, अतः उन्होंने बिना कुछ सोचे ही शर्त स्वीकार कर ली। तब गंगा ने उनसे विवाह करने की हामी भर दी। उसके बाद shantanu गंगा को लेकर हस्तिनापुर चले आए। वहां धूमधाम से उनका विवाह हुआ। उसके बाद कई वर्षों तक गंगा और shantanu सुख से रहे। इस बीच गंगा के सात पुत्र हुए, लेकिन कोई भी जीवित न रहा। पुत्र के पैदा होते ही गंगा उसे गंगा नदी में फेंक दिया करती थी। shantanu को बहुत दुख होता था, लेकिन वे कुछ कह नहीं पाते थे। उन्हें भय था कि उनके मना करते ही गंगा उन्हें छोड़कर चली जाएगी। फिर गंगा ने आठवें पुत्र को जन्म दिया। वह उसे भी लेकर नदी की ओर जाने लगी तो shantanu स्वयं को न रोक पाए। उस नन्हे और प्यारे शिशु को भी मरना पड़ेगा, यह सोचकर उन्हें अत्यधिक कष्ट हुआ। उन्होंने सोचा कि वे कब तक अपने मासूम बच्चों की हत्या देखते रहेंगे। और फिर क्रोध में उन्होंने कहा, तुम कैसी मां हो जो अपने ही पुत्र को जन्म लेते ही नदी में फेंक देती हो? तुम्हें दया नहीं आती? यह तो घोर पाप है। कम से कम इस नन्हे बालक पर तो दया करो। ठीक है, जैसी आपकी मर्जी, लेकिन अब मैं यहां नहीं रह सकती। शर्त के अनुसार मैं आपको छोड़कर जा रही हूं। गंगा ने बिना किसी दुख या पश्चाताप के कहा। shantanu को दुख हुआ कि गंगा उसे छोड़कर चली जाएगी, लेकिन वे कारण जानना चाहते थे कि आखिर उसने ऐसा क्यों किया। अतः उन्होंने पूछा, ठीक है, मैं तुम्हें रोक नहीं सकता, लेकिन यह तो बताओ कि तुमने ऐसा क्यों किया। तब गंगा ने उन्हें इसका कारण बताते हुए वसुओं की कहानी कुछ इस प्रकार सुनाई। बहुत समय पहले की बात है। वशिष्ठ मुनि मेरु पर्वत पर तपस्या करते थे। उनके पास कामधेनु की पुत्री नंदिनी नाम की गाय थी, जो यज्ञ के लिए दूध दिया करती थी। जब तक यज्ञ चलता था, नंदिनी के दूध की धार बंद नहीं होती थी। वह दूध बहुत स्वस्थ और मीठा होता था। उसे पीने वाला दस सहस्र वर्षों तक जवान और जीवित रहता था। अतः नंदिनी मुनि को बहुत ही प्यारी थी। एक दिन वसु अपनी पत्नियों के साथ उसी वन में घूमने गए जहां वशिष्ठ का आश्रम था। द्यौ नाम के वसु की पत्नी की दृष्टि नंदिनी पर पड़ी। उसे नंदिनी के बारे में सब कुछ पता था। उसने द्यौ से कहा कि उसे नंदिनी चाहिए। द्यौ ने अपनी पत्नी को बहुत समझाया, लेकिन वह न मानी। तब वसुओं ने नंदिनी का हरण कर लिया। उधर मुनि वशिष्ठ फल फूल लेकर आश्रम लौटे तो उन्हें नंदिनी कहीं दिखाई न दी। जंगल में जगह जगह जाकर उन्होंने ढूंढा, लेकिन वह न मिली। वे चिंतित हो गए। ऐसा पहले कभी न हुआ था। तब उन्होंने अपनी दिव्य दृष्टि का प्रयोग किया। उन्हें पता चल गया कि वसुओं ने उनकी नंदिनी का हरण किया था। वे बड़े क्रोधित हो गए। उन्होंने वसुओं को शाप दे दिया कि उनको आदमी बनकर पृथ्वी पर जन्म लेना पड़ेगा। शाप की बात पता चलते ही वसु भागे भागे वशिष्ठ के पास आए। उन्होंने अपनी गलती के लिए क्षमा मांगी और शाप से मुक्ति की प्रार्थना की। तब वशिष्ठ ने उनसे कहा, शाप को वापस नहीं लिया जा सकता, अतः तुम लोगों को पृथ्वी पर तो जन्म लेना ही पड़ेगा, किंतु क्षमा मुनियों का धर्म है, अतः इतनी छूट देता हूं कि और सब वसु तो जन्म के तुरंत बाद ही मुक्ति पा लेंगे, लेकिन द्यौ को वहीं रहकर अपना कर्म भोगना पड़ेगा। यह वसु पुत्र पैदा नहीं कर सकेगा। पिता की प्रसन्नता के लिए स्त्री सुख से भी इसे दूर रहना पड़ेगा। इस प्रकार वसुओं की कहानी समाप्त कर गंगा ने कहा, वशिष्ठ की बात सुनकर वे सभी मेरे पास आए। उन्होंने मुझसे प्रार्थना की कि वे मेरे गर्भ से जन्म लेना चाहते हैं। उन्होंने यह भी कहा कि जन्म लेते ही उन्हें जल में फेंक देना। मैंने वैसा ही किया। यह आठवां पुत्र द्यौ नामक वसु है, जिसे यहीं धरती पर रहकर अपने कर्म भोगने हैं। यह कहकर गंगा अपने पुत्र के साथ वहां से चली गई। राजा shantanu का मन शांत हो गया, लेकिन गंगा के चले जाने का दुख रहा। फिर भी वे अपनी प्रजा को सुखी रखते थे। कई वर्षों बाद एक दिन वे गंगा नदी के तट पर घूम रहे थे। उन्होंने देखा कि गंगा का जल नदी में बहुत ही थोड़ा रह गया है। वे चकित रह गए। खोज करने पर उन्हें पता चला कि एक बड़ा ही बलवान और सुंदर बालक अपने अस्त्रों का अभ्यास कर रहा है। उसने अपने बाणों से गंगा की धार को बांध रखा है। वे उस बालक के पास गए, किंतु उस बालक ने उन्हें भी मोहित कर दिया और गुम हो गया। मूर्छा समाप्त होने के बाद राजा गंगा के पास गए और उससे इस रहस्य को जानने की प्रार्थना की। गंगा ने उनकी प्रार्थना सुन ली। स्त्री के रूप में उस बालक के साथ राजा के पास आई। राजा ने पूछा, गंगे, यह कुमार कौन है? यह आपका ही पुत्र है, देवव्रत। यह सभी विद्याओं में पारंगत है। आप इसे अपने साथ ले जाइए। यह कहकर वह गंगा में विलीन हो गई। राजा देवव्रत को लेकर हस्तिनापुर आ गए। उसे हस्तिनापुर का युवराज बनाया और सुखपूर्वक राज्य करने लगे। यही देवव्रत आगे चलकर भीष्म कहलाए।